आज हम मेंगो कश्टर बना रहे ये हमने तीन बिंगो बरे बरे काट के उसका हम पल पना के लिए चील के उसका पल पना के लिए ये हमने तीन डेबल इस्पून बरे के कश्टर पॉडर लिए ये हमने थोरा सा दूद लिए ठंडा ये अमुल किरिम लेंगे ये काजू लेंगे ये हम एक मेंगो को ऐसा काट के रखें और ये चेरी लेंगे और ये ये दूद है उसको हमने गरम करने रखें अब यह हम बता ये हमने ठंडा दूद इसके अंदर दालेंगे अब ये कश्टर पॉडर लेंगे और ये दूद के अंदर मिला देंगे अभी कस्टर पॉडर को अच्छे से मिला देंगे अच्छे से इसमें से मिला देंगे दूद गरम करने रखे ये ठंडा दूद हमने निकाले हैं उसके अंदर कस्टर को मिला दिए दूद गरम हो रहा है उसके अंदर थोड़ा थोड़ा दालेंगे हिलाते जाएंगे देखें दूद गरम हो गया अभी थोड़ा थोड़ा दालते जाएंगे हिलाते जाएंगे तो अल्द दालते जाएंगे, गिलाते जाएंगे, नहीं तो क्या हो जाएगा लंफ बन, अंदर गुटली होना नहीं चाहिए और कश्टर गारा होने तक उसको पकाएंगे कश्टर गए आच्चे से, देखे कितना आच्चे से हो गया दोखो बता रहे हैं अईसा गाड़ा करेंगे, देखो किरिम ठंडा लेने के ठंडा किरिम लेने के ये किरिम अच्चे से पेटेंगे थंडा किरीम ये हमने फिरीज से निकाल के तो अच्छे से फेटेंगे जब तक ये किरीम घट हो नहीं जाता जब तक इसको फेटेंगे देखो कैसा किरीम फेट के हो गया एकदम फस क्लास एकदम गड़ा गड़ा हो गया अभी हम इसको तीनु को मिला देंगे एक सार ये किरिम के अंदर दालेंगे, ये देखो, अभी इसके अंदर ये मिला देंगे और कश्टर दाल की मिला देंगे, ये देखो हमने किरिम को और कश्टर, सौरी, किरिम को और आम के पल्प को अच्चे से फेटे, ये देखे कैसा गाड़ा हो गया एकदम फसकलास देखे, अभी इसके अंदर कश्टर को मिला देंगे अभी ये कश्टर को मिला देंगे ये देखे अभी कश्टर को भी मिला दिये तीनु चीज एक साथ मिला दिये और आपको शक्कर चाहिए तो दालो हमने दसरी आम का पल्प लिये थे दसरी आम बहुत मिठा रहता है इसलिए हमने शक्कर नहीं डाले आपको शक्कर चाहिए तो आप डाल सकते शक्कर ए देखो कितना गाड़ा हो गया देखो चमच में भी नहीं आ रहा है ऐसा बनाने का देखो देखो मेंगो कष्थर बन गया अभी हम इसको एक गंटे के लिए फिरिज में रखेंगे और उसके बाद आपको सजा के बताएंगे देखो हमने मेंगो कश्टर बनाए एकदम प्लेश्टी फस्ट गलाज बनाए अभी फिर इस से निकाले हमने देखो इतना अच्छा बनाए ऐसा बनाओ हमारे तरीके से बनाओ में किचन को लाइक करो शेर करो सब्सक्राइट करो जादा से जादा शेर करो अलाह रफीज